नमस्कार मैं सुरज कुमार और आप देख रहे हैं पलपल लाखो रुपे कीमत का डोड़ा पोस्तो रफीम के साथ दो काबू जिला भर में मादक पदार तसकरों के खिलाब चलाए जायरे विशेस अभ्यान प्रबल प्रहार के तहट जिला की सियाई पुलिस द्वारा गस्त वे चेकिंग के दोरान महतुपून सुचना के अधार पर कारवाई करते हुए टाटा 407 में से सवार दो लोगों में को काबू कर लिया है और उनके कबजा से लाखो रुपे की किमित के 121 किलो ग्राम बोड़ा पोस्तो वे एक किलो ग्राम अफीम बरामत करने में बड़ी वलता असिल की है पकड़े के रहे आरोपियों की पहचान सोहन सिंग पुत्र फोजा सिंग निवासी जंडा कला पंजाब वे बलविंदर सिंग पुत्र धरम सिंग निवासी बेगुरोड सिर्शा के रूप में हुई है एलनाबाद डीएसपी सादुराम ने बताया कि सी पुलिस टीम ने चोटा भट्टू रोड पर नाकाबंदी कर आने जाने वाले वाहनों की चेकिंग शुरू कर दी उन्होंने बताया कि इसी दोरान टाटा 407 में सवार दो लोग चोटा से भट्टू रोड पर आए जिनकी शक के आधार पर तलाशी लेने पर टाटा 407 में पता आधी बताया है इस संबंद में चोटा थाना में मादक पदार्थ दिनियम के तहत अभ्योग दर्ज कर सप्लाइर की इतलाश शुरू कर दी है आप देख रहे हैं पलपल सिरसर से अमर्शिंग जानी की यह रिपोर्ट कल स्याइए स्टाफ को चोटा 76 में किसी केंटर मे लुए निशिला पदार्थ आने वारे में इतला मिली थी जिसके श्याह स्टाप ने भटूरों पर नाकावन्दी की थी एक केंटर आया सकी बना पर रोक्ट्या और तलसी के लिए मैरे को भी तला दी चो मेरी मौजूदगी में केंटर की तलसी ली गई केंटर के आगे कैब सब्सक्राइब कर दोड़ा वा था जिसमें 11 कट्टे मिलेजिन में डोड़ा पुष्ट थी इनका वेट करवाया गया अफिम एक किलो मिली और 11 कट्टों में 11-11 किलो एक सो पुल 121 केजी डोड़ा पुष्ट बरामद हुआ जो इस मंद में सोन सिंख सोनी जो जंड़ा करेने वाड़ा है और बल्विंदर सिंख रूप कलोनी सब्सक्राइब करेने वाले हैं आतर अप्रादिये जिन से चीज़ ब्रामद की है इनका एक साथी का नाम हो रहा है चानवीन चल रही है तो यह स्टाफ द्वारा परबल परहाल के अंदर बहुत बड़ी उपलवदी है यह जो परबल परहाल दब से सुरू किया है उसमें काफी एहमिज की वो है तो आगे भी यह जैसे शेहर इस्टाफ द्वारा पर्यास जारी रहेगा नासा मुफ के पर नोक लगने के लिए